दोस्तो अब याप लाइब देख पार होंगे आई टी आई का जो रिजल्ट है और जाड़ी कर दिया गया है इसमें पता कर सकते हैं कि आप पास हुए हैं या फेल हुए हैं साथ में किस सब्जेक्ट में आपको कितने नमबर मिले हैं और सारी जनकारी आप खुद से देख सकत मैं पूरी step by step process साथ हुआ आपको बताने जा रहा हूं इस वीडियो को आप अंत तक देखिए पसंदा तो इसे like और share जरूर कर दीजेगा और चैनल पे नए हैं तो subscribe जरूर कीजिएगा ताकि इस पर करके जो भी update होगा आपको मिलता रहेगा result इच्छी करने का link मैंने description box में आपको अपलप्त करवा दिया है direct आप इस website पर आएंगे जहां पर देखिएगा तो आपको सबसे पहले PRN नमबर मागा जाता है ये नमबर आपके जो admit card होंगे उस पर दिये गये होते उसको डालेंगे date of birth के लिए calendar मिलता है सबसे पहले जो भी आपका साल हो उससे chain करें जो महिना हो जो date हो इस परकार आप chain करेंगे और submit वाले विकल पर क्लिक करेंगे submit करते ही इस परकार का interface आएगा आप यहाँ पर three line जो मिलता है जिस पर क्लिक करेंगे एक option मिलेगा view result का जिस पर क्लिक करना है उसके बाद एक option मिलेगा view result के नीचे देखेंगे इस परकार आप इस पर click करेंगे आपके सामने आपका result खुल कर आएगा इसमें मुख्य रुप से जो जनकारी देखनी है साथ ही ओभर ओल रिजल्ट में देखना है कि आप pass है या fail है वो जनकारी देखेंगे बाकी हर subject में आप देख पाएंगे कितने नम्बर की अग्जाम हुई थी इसमें आपने pass हुआ है या नहीं हुआ है कितने नम्बर आपको मिले है हो जनकारी मिलेगीにちは टोटल जैसा 600 का इक्जाम हुआ था इनको 493 नम्बर मिले है वो जनकारी मिलेगी इस परकार इसको आप देख सकते हैं इसको प्रिंट करना है तो Ctrl P करकर इसका प्रिंट आप निकाल कर अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं इस परकार आप सभी Candidate ITI का जो रिजल्ट है और शेक कर सकते हैं उमीद करता हूँ अपने पूरी जनकारे समझा होगा तो वीडियो को लाइक सेर जरूर कीजिएगा धन्यवाद जयाहिंद